Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 4 सितंबर 2023 के सभी Current Affairs को एक एक करके यहाँ पर डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आइए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए आज के करंट अफेयर का। वन नेशन वन इलेक्शन हेतु किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हाल ही में देखिए वन नेशन वन इलेक्शन के लिए एक समिति का गठन किया गया है जिसकी अध्यक्षता भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को सौंपी गई है। आंसर ए हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आज़ादी के बाद 1967 तक भारत में लोकसभा और राज्य की विधानसभा के जो चुनाव है वो एक साथ ही कंडक्ट कराए जाते थे, लेकिन बाद में विधानसभा और लोकसभा के चुनाव अलग-अलग करवाए जाने लगे, अलग-अलग समय पर करवाए जाने लगे। अब क्या इन चुनाव को एक बार फिर से एक साथ कंडक्ट किया जा सकता है? इसके लिए एक समिति बनाई गई है जो कि इस विषय पर अपनी जांच करेगी और अपनी सिफारिशें बाद में भारत सरकार को सौंपेगी। तो इस समिति की अध्यक्षता रामनाथ कोविंद जी को दी गई है। वन नेशन वन इलेक्शन पर विचार करने के बाद ये कमेटी अपनी सिफारिश केंद्र सरकार को सौंपने वाली है। अभी आप सभी जानते हैं कि यह मुद्दा देश में काफ़ी गरमाया हुआ है, क्योंकि देखिए अगले साल लोकसभा के चुनाव भी है। उससे पहले क्या गवर्नमेंट ऐसी कोई पॉलिसी ला सकती है जिससे पूरे देश में विधानसभा और लोकसभा के चुनाव एक साथ कंडक्ट करवाए जा सके? इसके लिए इस समिति का गठन किया गया है। अब देखिए अदर कमेटीज़ की बात करें जो कि भारत में अलग-अलग समय पर अलग-अलग विषय पर सिफारिश देने के लिए बनाई गई थी, तो इसमें अशोक दलवाई समिति जो कि 2022 तक किसानों की आय दुगनी कैसे की जाए इस पर अपनी सिफारिशें देने के लिए गठित की गई थी। बलवंत राय मेहता समिति के बारे में आप सभी जानते हैं, पंचायती राज पर अपनी सिफारिश देने के लिए इसे गठित किया गया था। शिवरामन समिति नाबार्ड की स्थापना से संबंधित थी। सुरेश तेंदुलकर समिति गरीबी रेखा का अध्ययन करने के लिए गठित की गई थी। सरकारिया आयोग का संबंध केंद्र राज्य संबंध से था और नरसिम्हन समिति बैंकिंग क्षेत्र में सुधार के उद्देश्य से गठित की गई थी। तो इन सभी अदर कमिटीज को भी याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। वन नेशन वन इलेक्शन पर जो कमेटी गठित की गई है उसके अध्यक्ष रामनाथ कोविंद जी बनाए गए हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या crazy GK trick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs pdf में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन देखिए, चर्चित खिलाड़ी डी गुकेश का संबंध किस खेल से है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप सभी को पता है कि डी गुकेश का संबंध शतरंज से है। आंसर ए हो जाएगा। अब ये सुर्खियों में क्यों है? तो देखिए, हाल ही में एफ I D E की रैंकिंग में ये भारत के सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग वाले शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। D Gukesh international chess federation की देखिए अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग में आठवें स्थान पर है ऑल ओवर। ये हाल ही में विश्वनाथन आनंद से आगे निकल गए हैं, क्योंकि विश्वनाथन आनंद इस लिस्ट में नौवें स्थान पर है और डी गुकेश इस लिस्ट में आठवें स्थान पर है। एफ I D A द्वारा जारी की गई रैंकिंग में अगर शीर्ष 30 लोगों की बात करें तो इनमें से देखिए 5 भारतीय है। डी गुकेश आठवें स्थान पर, विश्वनाथन आनंद नौवें स्थान पर, आर प्रज्ञानंद उन्नीसवें स्थान पर, विदित संतोष गुजराती सत्ताईसवें स्थान पर और अर्जुन एरिगेसी उनतीसवें स्थान पर इस लिस्ट में शामिल किए गए हैं। अब बात आती है कि इस रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन है, तो मैग्नस कार्लसन का आपने नाम सुना होगा, जो कि नॉर्वे के शतरंज खिलाड़ी हैं। वो अंतर्राष्ट्रीय चेस फेडरेशन की इस रैंकिंग में पहले स्थान पर रखे गए हैं। अब देखिए, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की अगर हम बात करें तो ये शतरंज खेलों का आयोजन करवाने वाली विश्व की सबसे बड़ी संस्था है, जिसकी स्थापना 1924 में की गई थी और स्विट्जरलैंड के लुसाने में इस संस्था का हेडक्वार्टर स्थित है। इस संस्था की हाल ही में जारी शतरंज खिलाड़ियों की रैंकिंग में भारत के डी गुकेश आठवें स्थान पर रखे गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में सिंगापुर का राष्ट्रपति किसे चुना गया है? सिंगापुर के देखिए नए प्रेसिडेंट भारतीय मूल के थर्मन शनमुगरत्नम को बनाया गया है। आंसर सी हो जाएगा, थर्मन शनमुगरत्नम, जो कि देखिए भारतीय मूल के व्यक्ति हैं और इसके अलावा सिंगापुर में सिंगापुर के पीपुल्स एक्शन पार्टी के सदस्य हैं। ये हाल ही में सिंगापुर के नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं। ये सिंगापुर के प्रेसिडेंट बनने वाले नब्बे व्यक्ति हैं। इनसे पहले हलीमा याकूब सिंगापुर की आठवीं प्रेसिडेंट थी और हलीमा याकूब ही सिंगापुर की पहली महिला प्रेसिडेंट थी। तो अब नब्बे प्रेसिडेंट कौन बने हैं सिंगापुर के? तो भारतीय मूल के थर्मन शनमुगरत्नम को बनाया गया है। सिंगापुर की बात करें तो ये दक्षिण पूर्वी एशियाई देश है, जिसकी कैपिटल सिंगापुर सिटी है और ली सिन लुंग यहाँ के पीएम के पद पर हैं। चर्चित एडॉप्ट ए हेरिटेज स्कीम को कब शुरू किया गया था? तो एडॉप्ट ए हेरिटेज स्कीम, जो कि आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की एक स्कीम है फ्रेंड्स, ये भारत में 2017 में शुरू की गई थी। आंसर बी हो जाएगा। अब देखिए, नई दिल्ली में 4 सितंबर 2023 को आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इस स्कीम के सेकेंड चरण को शुरू करने वाला है। मतलब एडॉप्ट ए हेरिटेज स्कीम का 2.0 कार्यक्रम नई दिल्ली में 4 सितंबर को लॉन्च किया जाने वाला है।
अभी जैसा कि हमने बात की, इसका जो प्राथमिक चरण है वो 27 सितंबर 2017 को लॉन्च किया गया था, जो कि देखिए भारतीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा संस्कृति मंत्रालय और भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के साथ एक साझेदारी विशेष पहल थी। यहाँ से देखिए स्कीम के नाम से आपको समझ में आएगा कि इसका उद्देश्य क्या रहा होगा। तो देखिए जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, प्राइवेट सेक्टर हैं, उन्हें भारत के पुरातात्विक स्थल, पुरातात्विक स्मारक को एडॉप्ट करने के लिए प्रोत्साहित करना, ताकि इनको रिनोवेट किया जा सके, इनका संरक्षण किया जा सके, पर्यटन को बढ़ाया जा सके, इस उद्देश्य से एडॉप्ट हेरिटेज स्कीम को शुरू किया गया था। निजी कंपनियां, सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई या फिर अन्य जितनी भी फर्म्स हैं, वो राज्य के स्वामित्व वाले पुरातात्विक स्थलों और स्मारकों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित हो, यही इस स्कीम का मुख्य उद्देश्य था, जिससे इनका संरक्षण किया जा सके और राज्य में या किसी भी प्लेस पर पर्यटन को बढ़ाया जा सके, जिससे पर्यटन के माध्यम से, टूरिज्म के माध्यम से इकोनॉमी को बूम मिले। तो इसका पहला चरण 2017 में शुरू किया गया था। अब 2023 में नई दिल्ली में इसके दूसरे चरण की शुरुआत की जाएगी। अब 2017 के बाद देखिए इस योजना के तहत जो स्मारक गोद लिए गए हैं और जिन कंपनीज ने गोद लिया है, हम उनकी बात कर लेते हैं। तो लाल किले को डालमिया भारत ने गोद लिया था। इसके अलावा गांडीकोटा किला जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है, इसे भी डालमिया भारत ने ही गोद लिया था। इसके अलावा हजारा राम मंदिर और कुतुब मीनार, एक कर्नाटक के हम्पी में स्थित है और एक दिल्ली में स्थित है, इसे यात्रा ऑनलाइन ने गोद लिया था। आगे आइए, अजंता गुफाएं महाराष्ट्र में यात्रा ऑनलाइन के द्वारा ही गोद लिया गया था और जंतर मंतर जो कि दिल्ली में स्थित है, एपीजे पार्क होटल के द्वारा इसे गोद लिया गया था, ताकि इन सभी पुरातात्विक स्थलों का विकास किया जा सके। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करें तो इसकी स्थापना अंग्रेजों के शासनकाल में 1861 में की गई थी। संस्थापक अलेक्जेंडर कनिंघम थे और वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल के पद पर किशोर बासा हैं। सारी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है, याद रखिएगा। आगे आइए, Film and Television Institute of India का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? क्वेश्चन को नोट कीजिएगा। Film and Television Institute of India, जिसे एफटीआईआई के नाम से जाना जाता है, इसके हाल ही में नए अध्यक्ष आर माधवन बनाए गए हैं। आंसर ए हो जाएगा। आर माधवन को आप सभी जानते हैं, इमेज देखिए, ये बॉलीवुड एक्टर हैं जिन्हें हाल ही में Film and Television Institute of India का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इनके पहले शेखर कपूर एफटीआईआई के अध्यक्ष थे, अब इनके स्थान पर आर माधवन इस संस्था के अध्यक्ष चुने गए हैं। हाल ही में देखिए 69 नेशनल फिल्म अवार्ड में आर माधवन की फिल्म रॉकेटरी को बेस्ट फीचर फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड भी दिया गया था। अब हम इस संस्था की बात करें, the Film and Television Institute of India की बात करें, तो यह संस्थान भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत एक संस्था है, जिसकी स्थापना 1960 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर पुणे में स्थित है।
ओके, तो देखिए यहाँ तक के सभी क्वेश्चन हमारे क्लियर हो गए होंगे। अब आ जाइए आज की कंट्री इन न्यूज़ में हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के देश क्यूबा को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। क्यूबा की कैपिटल हवाना है और क्यूबन पेसो यहाँ की ऑफिशियल मुद्रा है। मारियो डियास कॉनेल यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर हैं और पड़ोसी देशों की बात करें तो बहामास, जमैका, मैक्सिको और हेती ये सभी क्यूबा के पड़ोसी देश हैं। क्यूबा में वर्तमान में नौ यूनेस्को साइट्स हैं, जिनमें केमागुए के ऐतिहासिक स्थल, विनाले वैली और ओल्ड हवाना शामिल है। युकाटन जल संधि मैक्सिको और क्यूबा के मध्य में देखने को मिलती है और विंडवर्ड पैसेज मैक्सिको और हेती के बीच में स्थित है। काउटो नदी क्यूबा की सबसे लंबी नदी है और पिको टुर्किनो क्यूबा की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। क्यूबा एक द्वीपीय देश है जो कि कैरेबियाई सागर में स्थित है। फिदेल कास्त्रो का नाम आपने काफ़ी सुना होगा। ये क्यूबा के प्रमुख नेता थे जो कि क्यूबा के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों रह चुके हैं। क्योंकि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का देश क्यूबा गन्ना उत्पादन के लिए जाना जाता है, इसीलिए इसे विश्व में चीनी का कटोरा कहा जाता है। तो यहाँ पर क्यूबा के सारे फैक्ट मैंने आपको बता दिए, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पर आइए। सूर्य मिशन आदित्य एल वन को किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया है? तो सूर्य मिशन आदित्य एल वन को हाल ही में P S L V C fifty seven के माध्यम से छोड़ा गया है। भारत के आंध्र प्रदेश में श्री हरिकोटा द्वीप पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty seven के माध्यम से आदित्य एल वन को हाल ही में लॉन्च किया गया है। वैसे ये अभी काफ़ी सुर्खियों में है क्योंकि सूर्य का अध्ययन करने वाला ये इसरो का पहला अंतरिक्ष यान है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है फ्रेंड्स क्योंकि आदित्य एल वन देश का पहला space based observatory class solar mission है। इसे अंतरिक्ष में लेग्रेंज पॉइंट पर स्थापित किया जाएगा, जिसके बाद यह सैटेलाइट सूर्य से होने वाली सभी गतिविधियों को 24 घंटे डिटेक्ट कर सकेगा और साथ ही साथ उससे रिलेटेड स्टडी भी कर पाएगा। आदित्य एल वन सैटेलाइट को पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाने वाला है। अब देखिए, अगर हम लेग्रेंज पॉइंट की बात करें कि ये पॉइंट क्या है, तो अंतरिक्ष में स्थित ऐसे संतुलित बिंदु को लेग्रेंज पॉइंट के नाम से पुकारा गया है, जहां पर सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वीय बल बराबर होते हैं। इसे ही यहां पर लेग्रेंज पॉइंट के माध्यम से डिनोट किया गया है। क्वेश्चन हमारा ये था कि आदित्य एल वन को किस सैटेलाइट के माध्यम से लॉन्च किया गया है, तो इस मिशन को P S L V C fifty seven के माध्यम से लॉन्च किया गया है। निम्न में से किस भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर को अमेरिका स्थित पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस ने शीर्ष केंद्रीय बैंकर का सम्मान प्रदान किया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक के ये गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, जिन्हें हाल ही में अमेरिका स्थित पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस ने विश्व के शीर्ष केंद्रीय बैंकर के रूप में सम्मानित किया है।
शक्तिकांत दास को देखिए, ग्लोबल फाइनेंस केंद्रीय बैंकर रिपोर्ट कार्ड 2023 में ए प्लस रेटिंग दी गई है। इन्हें यह जो ए प्लस रेटिंग है, देश में इनके महंगाई पर नियंत्रण, इकोनॉमिक ग्रोथ लक्ष्य, मुद्रा स्थिरता और ब्याज दर प्रबंधन की सफलता के लिए प्रदान की गई है। अब देखिए, अगर हम इस मैगजीन या पत्रिका की बात करें तो इसका प्रकाशन अमेरिका से किया जाता है। मैगजीन देखिए, साल 1994 से हर साल सेंट्रल बैंकिंग रिपोर्ट कार्ड तैयार करती है और पूरी दुनिया के 100 से भी अधिक देशों के सेंट्रल बैंक्स का आंकलन करती है और इसके आधार पर इस रेटिंग को ए से एफ तक की रेटिंग के आधार पर तैयार करती है। इसी के तहत भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास को ए प्लस की रेटिंग दी गई है और इसी के आधार पर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास को टॉप सेंट्रल बैंकर घोषित किया गया है। आकाशवाणी और आकाशवाणी समाचार सेवा प्रभाग का प्रधान महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में देखिए, आकाशवाणी ने अपने यहाँ पर प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल के रूप में डॉक्टर वसुधा गुप्ता को नियुक्त किया है। वसुधा गुप्ता की बात करें तो ये भारतीय सूचना सेवा की वरिष्ठ अधिकारी है, जिन्हें हाल ही में आकाशवाणी का नया प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। इससे पहले ये आकाशवाणी में ही महानिदेशक के पद पर कार्यरत थी। 1989 बैच की अधिकारी डॉक्टर वसुधा गुप्ता ने सूचना और प्रसारण मंत्रालय में अलग-अलग समय पर अलग-अलग पदों पर कार्य किया है। इसके अलावा पीआईबी मतलब प्रेस सूचना ब्यूरो के महानिदेशक के रूप में भी ये काम कर चुकी है। अब डॉक्टर वसुधा गुप्ता को आकाशवाणी और आकाशवाणी समाचार सेवा प्रभाग का नया प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। आगे आइए, तैंतीसवीं नेशनल यूथ पार्लियामेंट कंपटीशन 2022-23 में कौन सा विद्यालय विजेता रहा? तो हाल ही में देखिए, तैंतीसवीं नेशनल यूथ पार्लियामेंट कंपटीशन 2022-23 में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा का केंद्रीय विद्यालय नंबर वन विजेता रहा है। आंसर ए हो जाएगा। ये केंद्रीय विद्यालय मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में स्थित है फ्रेंड्स, जिसने हाल ही में इस खिताब को अपने नाम किया है। भारत के केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने हाल ही में इन विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए, जिसमें मध्य प्रदेश राज्य का केंद्रीय विद्यालय नंबर वन जो कि छिंदवाड़ा में स्थित है, इस प्रतियोगिता में पहले स्थान पर रहा है और यही विजेता है। अब अगर हम नेशनल यूथ पार्लियामेंट कंपटीशन 2022-23 की बात करें तो यह प्रतियोगिता केंद्रीय विद्यालय संगठन के 150 केंद्रीय विद्यालयों के बीच में आयोजित की गई थी। इस कंपटीशन को आयोजित करवाए जाने का उद्देश्य लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत करना, भारत में जितने भी छात्र समुदाय हैं उन्हें संसद के कामकाज के बारे में जागरूक करना और देश में सभी के मतों का सम्मान करने के योग्य बनाना है। तो याद रखिएगा, तैंतीसवीं नेशनल यूथ पार्लियामेंट कंपटीशन 2022-23 में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा का केंद्रीय विद्यालय नंबर वन इस कंपटीशन में विजेता रहा है।
अब आ जाइए आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वराज ट्रैक्टर का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो हाल ही में स्वराज ट्रैक्टर का ब्रांड एम्बेसडर भारतीय पूर्व क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी को नियुक्त किया गया है। आंसर भी यहाँ पर सही हो जाएगा। उद्योगपति आनंद महिंद्रा ने भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी को हाल ही में स्वराज ट्रैक्टर का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अब इनके बारे में तो आप सभी जानते हैं, इनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मुझसे ज़्यादा आपके पास होगी। भारतीय टीम ने 2007 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था और 2011 में इनकी ही कप्तानी में वर्ल्ड कप भी अपने नाम किया था, जो कि वनडे वर्ल्ड कप था। अब स्वराज ट्रैक्टर की बात करें तो ये एक भारतीय ट्रैक्टर निर्माता कंपनी है, जो कि महिंद्रा एंड महिंद्रा की एक सहायक कंपनी है। इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। मुख्यालय पंजाब के मोहाली में स्थित है। स्वराज ट्रैक्टर ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी को नियुक्त किया है। क्लियर? तो देखिए 4 सितंबर 2023 के सभी Current Affairs को यहाँ पर हमने डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट को। हम कल के सेशन वाली फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं और कुछ व्यक्ति और उनके लोकप्रिय उपनाम को यहाँ पर जान लेते हैं। युवा तुर्क के नाम से श्री चंद्रशेखर जाने जाते हैं, जो कि भारत के पूर्व पीएम रह चुके हैं। ताऊ के नाम से चौधरी देवीलाल को पुकारा जाता है। शहीद आजम भगत सिंह, माता वसंत एनी बेसेंट को कहा जाता है। भारत कोकिला सरोजनी नायडू को कहा जाता है। इसके बाद स्वर कोकिला लता मंगेशकर को कहा जाता है। उड़न परी पीटी उषा को कहा जाता है। निर्मल हृदय मदर टेरेसा, विश्व कवि रविंद्रनाथ ठाकुर को और कवि गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर को ही पुकारा जाता है। तो ये ऐसे लोकप्रिय व्यक्तियों के उपनाम हैं जो कि हमें एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 किस भारतीय को प्रदान किया जाएगा? तो यह है doctor Ravi Kannan. Zurich Diamond League 2023 में जेकब वॉडलेच ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पर नियुक्त होने वाली पहली महिला जया वर्मा सिन्हा है। चर्चित काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात राज्य में स्थित है। इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर डेनियल मैकगाहे है। हाल ही में अफ्रीकी देश गैबोन में सेना के द्वारा तख्तापलट किया गया है। UEFA women's player of the year 2022-23 का खिताब एटाना बोनमाटी ने अपने नाम किया है। इसके बाद आइए doctor VG Patel memorial award 2023 से सत्यजीत मजुमदार को सम्मानित किया गया। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 1 से 7 सितंबर तक मनाया गया। और लास्ट है बीसीसीआई मीडिया राइट्स किस कंपनी को प्रदान किए गए हैं? तो बीसीसीआई के मीडिया राइट्स वाईकॉम 18 को प्रदान किए गए हैं।
तो यहाँ पर लास्ट डे के सभी Current Affairs को हमने एक बार रिवाइज कर लिया। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, 69 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GK Trick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।